بسم اللہ الرحمن الرحیم असलामुलेकूम वरामते लिल्लाह वरकातू नाजरी ने करियें डॉक्टरइसार अatra की यैस विडियो में बताया है कि इमाम अबु उनिफा ने इमान के बारे में कानूम की बात की है और इमाम बुखारी ने इमान के बारे में हकिकत की बात की है दोनों अपनी अपनी जगह सही कह रहे हैं या सिर्फ हमारे सोचने का कसूर है इमान के बारे में तो चलिए इस वीडियो में कितने अच्छे से डॉक्टर इसर आरहमेजजी ने with example बहुत खुब सूर्ते से वीडियो को एक्स्पेन किया है वीडियो पे गौर करते हैं इसका मकाम और है इसका मकाम और है इन मकामों के दर्मियार अगर कन्फ्यूजन नहो तो दोरों की बात सही है असरती सब्स्थ अब अगली बात पड़ाईए इमाम अभु हनिफा कहते है कि ये जो कानूनी एमान है ये जो भी इसलाम है जो भी आप उसे कहे अलिमानो ला यजीदो ला यनकुस ये न घटता है न वड़ता है इमाम बुखारी बर्माते है यजीदो यनकुस घटता भी है पड़ता भी है फिर एक दजादा आगया के नहीं आगया लेकि इस दजादा को भी रिजॉल्व कर लीजे कानूनी एमान या इसलाम इससे दुनिया में एक लीगल स्टेटस आपको हासिल होता है दुनिया में मुसल्मान के हुकूख आपको मिलते है ये लीगल स्टेटस जामिद है ये न बढ़ेगा न घटेगा जबके इमान हकीकी वो अबारत है यकीन से यकीन कभी में इसकता यकीन या बढ़ेगा या धटेगा भोई ने सकता कि यकीन खड़ा रहे जाएंग जला इसलिए कि इसका तालुख दिल से दिल को कल्ब कहते इसलिए कल्ब के मानिया बदलना इनकिलाब भी इसी लवजे गल्ब से बना है कल्ब आहियद, किसी शेका essential change किसी में हो जाना बुनियादी उसको कहते है कल्ब आहियद अलब बिचारा वो उद्र है हमारा जिसे किसी कल्ब चैन नहीं आप सोते हैं आपके पूरे जिसन के पठे आराम कर रहे है दिमाग का जो टिश्यू है वो भी आराम करता है तीन चार घंटे जो गहरी नीद होती है दिमाग भी काम नहीं करता वे इल्कुल सुकूर हाँ उसके बाद वो अपनी चक्की पीसना शुरू कर देता आप खाम देखने शुरू करते हैं वो दिमाग कामल शुरू हो गया लेकि क्ता इसे किसी एक हैसियत पर किसी एक कैफियत पर करार नहीं हो आप इमान का मौमला भी यही है को में घंटेगा यह भड़एगा तुन जिये कि हम इई इसकivos कि आप लेकी के स्सायब कि सामने इसक्राफ़ की जैसे कि आप भटी के सामने बैठते हैं आप जो है उसकी हरारत आप तक पहुंची की नहीं पहुंची आप एसस करते हैं उसकी गर्मी को अगर किसी साहिब यकीन की सोबत में बैठेंगे तो आपके अंदर यकीन जो है वो पैदा होगा बढ़ेगा ये बिल्कुल कानूने फि घड़ेगा ये घड़ेगा यजीदों ये इमाम भुहारी का कौन लेकिन इसकी बुनियाद पर इन्सान के हुकुक घड़ते बढ़ते नहीं मुसल्मान की हैसिए से जो लीगल एंड कॉंस्टिच्टिच्टनल स्टेटस हासिल होता है किसी शक्तों वो जामिद है इसको यू अगर ये दोनों एक बाप के बेचे होते हök तो विरासक में बरागर हिस्सा मिलता है ये मुसलमान नहीं है बाप के अज्च लिएक मुजय को नहीं हो सकती हागर तक्प्फीर हो जाएक प्यानियों कि तक्प्फीर आपने पर्दी कर दिए कि यमारा जूँ श्रम नहीं है बाप के बाप के से सामेली भी सकता मुसल्मान बाप की विरासत गहर मुस्लिम को नहीं गया सकती गहर मुस्लिम बाप की विरासत मुस्लिम को नहीं गया सकती तो ये तो है जब के कानूर में टैकर दिया आपने कि का मुझे करonter tällुज है ये करना तो काफिर निक्य का रही है जड़ा है काफिर नहीं है जिना उसने किया है काफिर नहीं हो गया आत उस पर सब्सक्राइन करों कर दीजे उसे औरमारिये रहेगा मुस्लमान więc you study him as a Muslim. He enjoy all the rights of a Muslim in a Muslim society and all the rights of citizenship in an Islamic state जब तक वो मुसल्मान फातिकों फाजिर हो या मुत्तकी हो तहजद गुदार हो तो हुमक बराबर होंगे विरासत बराबर मिलेगी शरीयत का इंतबाख जैसा होगा कोई फर्क नहीं होगा ये है बात जो समझाना चाहते है इसलिए कि जो दुनिया में मौामला है उस इमान की मुनियाद पर जिस पर हम किसी को मुसल्मान मानते हैं